नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिनव तोषांशु पांडे और आज हम चर्चा करने वाले हैं प्रकाश की। तो आज आपको पेन कॉपी निकालनी पड़ेगी, पेन कॉपी निकाल लीजिए और आइए शुरू करते हैं आज का हमारा डिस्कशन। ये इस चैप्टर का पहला वीडियो है, मतलब, और यहाँ पर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, प्रकाश के गुणधर्म देखेंगे, प्रकाश है क्या, पदार्थों का जो है हम वर्गीकरण देखेंगे, प्रकाश के साथ में लो चीज़ों का जो है किस प्रकार से बर्ताव है, बिहेवियर है, उस हिसाब से हम वर्गीकरण करेंगे। हम देखेंगे कि परावर्तन क्या है और हम ये भी देखेंगे कि परावर्तन के नियम क्या हैं। ये अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपके 12th के सिलेबस का तो हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी जो है अभी कोरोना से पहले जो है बहुत सारे बच्चों का ये नुकसान हुआ कि उनके फंडामेंटल या उनके बेसिक्स क्लियर नहीं है। तो मेरा कहना है कि आप अपने बेसिक्स के ऊपर ध्यान दें। अगर आप एक वीडियो ज़्यादा देख लेते हैं लेकिन उससे आपका फंडामेंटल क्लियर होता है तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पेन कॉपी आप निकाल के रखिए, आप अपने जो भी एग्जिस्टिंग ज्ञान था उसको एक बार के लिए किनारे कीजिए, इग्नोर कीजिए और चीज़ें जिस तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूँ उस तरीके से सीखने का प्रयास करें, क्योंकि ये कहानी बहुत आगे तक जाएगी। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। प्रकाश है क्या? प्रकाश को हम बोलते हैं कि प्रकाश ऊर्जा का एक स्वरूप है। कैसे? जैसे कि जब हम मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो एक तरंग चल रही है जिसका नाम है ध्वनि, और ध्वनि एक ऊर्जा है। उसी तरीके से विद्युत, विद्युत धारा भी एक ऊर्जा का स्वरूप है और उसी क्रम में प्रकाश भी एक ऊर्जा है। अब ऊर्जा क्या करती है? हमें किसी कार्य के लिए सक्षम बनाती है। प्रकाश से हमको क्या मिलता है? प्रकाश हमें चीज़ों को देखने में सक्षम बनाती है। तो प्रकाश एक ऊर्जा है जो हमें देखने में सक्षम बनाती है। और यहाँ पर प्रकाश जो है सीधी रेखा में चलता है, तो प्रकाश सीधी रेखा में चलता है। इसकी पुष्टि कैसे करेंगे? बहुत बचपन में हम लोगों ने दो एक्सपेरिमेंट देखे थे। पहला ये कि हम एक कार्डबोर्ड लेंगे, उसमें एक छेद करेंगे, फिर हम दूसरा कार्डबोर्ड लेंगे और उसमें हम फिर से छेद करेंगे। यहाँ मोमबत्ती जला देंगे और मोमबत्ती जलाने के बाद में जब हम दूसरे तरफ से उसको देखने का प्रयास करेंगे तो वो हमें तभी दिखाई देगा जब हम सारी चीज़ें एक सीधी रेखा में व्यवस्थित कर लें। अगर हम ये कार्डबोर्ड की स्थिति बदलते हैं तो हमें प्रकाश दिखाई नहीं देगा या मोमबत्ती दिखाई नहीं देगी, जिससे इस बात की पुष्टि होती है। एक और चीज़ हम लोगों ने देखी थी और वो है कि हम एक पाइप के दूसरी ओर मोमबत्ती जला करके और फिर हम देखते हैं कि हमको मोमबत्ती सीधे सीधे नज़र आ रही है। और ये कब होता है? जब हमारी पाइप एकदम सीधी हो। लेकिन जैसे ही हम अपनी पाइप को टेढ़ा कर देते हैं तो हमें मोमबत्ती दिखना बंद हो जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि प्रकाश सीधी रेखा में ही गमन करती है। आगे की बात करते हैं, जो पद प्रकाश है उसके साथ में अलग-अलग पदार्थों का अलग-अलग बर्ताव होता है और इसी क्रम में हम लोगों ने इसका क्लासिफिकेशन किया, या कहना चाहिए कि इसे अलग-अलग कैटेगरीज में डाला। प्रकाश के गुणधर्मों के हिसाब से क्या वर्गीकरण है? पदार्थ होते हैं पारदर्शी, पदार्थ होते हैं पारभासी और पदार्थ हो सकते हैं अपारदर्शी। क्या-क्या होता है? पारदर्शी चीजें प्रकाश का जिस ऐसी वस्तुएँ जिससे प्रकाश आर पार जा सकती है उन चीजों को हम पारदर्शी चीजें कहते हैं। कांच है, तेल है, पानी है, इन सारी चीजों से जो है प्रकाश आसानी से उसके अंदर गति कर सकता है और इसलिए इन चीजों को हम पारदर्शी चीजें कहते हैं। पारभासी, इस तरीके का कांच आप लोगों ने कहाँ देखा है? भाई बाथरूम में जो है हम लोग इस प्रकार का कांच लगाते हैं। उसी तरीके से और कहाँ जो है इन चीज़ों को जो है हम उपयोग कर सकते हैं, जहाँ भाई इधर से उधर जो है हमको बराबर दिखाई नहीं देना चाहिए, लेकिन प्रकाश वहाँ पर है उसका हमको पता चलना चाहिए। तो ऐसी वस्तुएँ जिससे आंशिक रूप से प्रकाश जो है पार हो सकता है उसे हम पारभासी वस्तु कहते हैं। और इसके बाद में अगली चीज़ है कि अपारदर्शी वस्तुएँ, ऐसी वस्तुएँ जिनसे प्रकाश बिल्कुल भी पार नहीं हो सकता, या तो वो उसमें अवशोषित हो जाएगा या फिर वापस हमारी ओर ही मुड़ जाएगा। ऐसी वस्तुएँ जिनसे प्रकाश पार नहीं हो सकता उन्हें हम अपारदर्शी या opaque मटेरियल कहते हैं। अब अगली बात यह है कि माध्यम क्या होता है। <clears throat> जैसे आपको एक शहर से दूसरे शहर जाने की बात करनी है कि आप यहाँ से जाना चाहते हैं दिल्ली, आप किस माध्यम से जाएंगे? इसका उत्तर क्या होगा? आप या तो हाँ हवाई रूट से जाएंगे, मतलब एरोप्लेन से जाएंगे, आप ट्रेन से जा सकते हैं, आप सड़कों से जा सकते हैं। अगर श्रीलंका जाने की बात होती तो आप ट्रेन से नहीं जा सकते, आप सड़कों से नहीं जा सकते, लेकिन आप पानी के जहाज से जा सकते हैं। तो जिस भी चीज़ से कोई एक वस्तु जो है गुजर सकती है हम उसे माध्यम कहते हैं। अब प्रकाश की बात है तो प्रकाश के बारे में हम लोगों ने क्या देखा कि प्रकाश केवल पारदर्शी वस्तुओं के थ्रू ही ट्रैवल कर सकता है, उसमें जा सकता है। तो वे सारी पारदर्शी वस्तुएं जिससे प्रकाश आर पार जा सकता है उन्हें हम क्या कहते हैं? माध्यम कहते हैं। हमारे पास माध्यमों की सूची क्या होगी, हम क्या-क्या लिस्ट बना सकते हैं माध्यमों की? तो हमारे पास में है पानी है, जल है, मतलब तेल है, उसके बाद में जो है पेट्रोल के अंदर से प्रकाश जा सकता है। हम देखते हैं कि कांच से जो है प्रकाश का जो है आना जाना हो सकता है। तो वो सारी चीज़ें, हवा है इससे प्रकाश आर पार जा सकता है। वो सारी वस्तुएं जो प्रकाश को अपने अंदर से जाने देती हैं उन्हें हम माध्यम भी कहते हैं। अब माध्यम कहते हैं तो माध्यमों के द्वारा जब मूवमेंट होता है, मोशन होता है, तो उसकी अलग-अलग स्पीड होती है। तो ऐसे ही प्रकाश के अलग-अलग माध्यमों में प्रकाश की स्पीड अलग-अलग होती है। और प्रकाश की जो सबसे ज़्यादा स्पीड होती है वो किस में होती है? या तो वैक्यूम में या फिर वायु में, और तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी कि इसको बोलते हैं सी, यानी ये प्रकाश की चाल है। और इस हिसाब से सोचा जाए तो प्रकाश हवा में या खाली अंतरिक्ष में तीन लाख किलोमीटर एक सेकंड में चल सकता है। ये सब हम लोगों ने जाना। आगे की क्या चीज़ है, आगे हम देखते हैं परावर्तन। अब हम लोगों ने माध्यम समझा हुआ है और इस माध्यम की समझ के बाद में आप यहाँ देखेंगे कि ये असल में यहाँ से आपको फर्श नज़र आ रहा है, ये जो है नीचे जिस भी चीज़ में, अब ये गेंद क्या हुई, गेंद जो है एक माध्यम हवा से चलती हुई इस फर्श से टकराई और उसके बाद में वापस से हवा में पहुंच गई। तो प्रकाश भी इसी तरीके से काम करता है। प्रकाश के परावर्तन को हम किस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं? यदि प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से चलती हुई, यहाँ पर माध्यम क्या है, हम लोगों ने मान लिया कि ये एयर यानी कि वायु है, तो वायु से चलता हुआ प्रकाश जब किसी अपारदर्शी वस्तु से टकराता है, भाई अगर पारदर्शी या पारभासी वस्तु से टकराएगा तो प्रकाश अंदर चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ये एक अपारदर्शी वस्तु है और प्रकाश की किरण जब किसी अपारदर्शी वस्तु से टकराती है तो वो टकराने के बाद में उसी माध्यम में वापस लौट जाती है। ऐसे पराव मतलब ऐसी घटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। वह प्रकाश की किरण एक माध्यम से गुजरते हुए किसी अपारदर्शी वस्तु से टकराती है तो वो उसी माध्यम में वापस लौट जाती है और इसे हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। परावर्तन के भी बहुत सारे प्रकार हैं। सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि क्या मेरे चेहरे से प्रकाश का परावर्तन हो रहा है? क्या इस कपड़े से प्रकाश का परावर्तन हो रहा है? क्या मेरे बाल प्रकाश को परावर्तित करते हैं? और आपका उत्तर होना चाहिए, देखिए सोच के बोलिए, क्या मेरा चेहरा या मेरा जो है कपड़ा ये अपारदर्शी वस्तु है? बिल्कुल है। तो अपारदर्शी वस्तु से जब भी प्रकाश टकराएगा वो टकराने के बाद में वापस उसी माध्यम में लौट जाएगा। तब आपका प्रश्न होना चाहिए कि जब हम एक दर्पण में अपना चेहरा देखते हैं तो हमें पूरी अपनी आकृति समझ में आती है, लेकिन आपके कपड़े में हमें अपना चेहरा नजर नहीं आ रहा है, फिर हम उसे परावर्तन क्यों माने? सवाल बिल्कुल सही है। आप मेरे हाथ में अपना चेहरा नहीं देख सकते, तो फिर मैं इसे परावर्तन कैसे मान लूं? तो उसके लिए जो है हमारे पास में उत्तर है कि परावर्तन के दो प्रकार होते हैं। क्या क्या? एक है नियमित परावर्तन। नियमित परावर्तन का मतलब क्या होता है भैया? जब किसी भी माध्यम में एक दूसरे के समांतर चलने वाली किरणें किसी अपारदर्शी वस्तु से टकराती हैं और टकराने के बाद में परावर्तन के पश्चात वो वस्तु, वो किरणें जो है फिर भी एक दूसरे के समांतर रहती हैं, तो इन्हें हम नियमित परावर्तन कहते हैं। आप फिर से समझिए, आपने light चालू की और जो light आ रही है वो एक दूसरे के पैरेलल यानी कि एक दूसरे के समांतर चलती हुई आई और वो दर्पण से टकराई, तो उसके बाद भी वो किरणें जो है एक दूसरे के समांतर ही बनी रही। ऐसे में हम इसे नियमित परावर्तन कहेंगे। और इस नियमित परावर्तन का जो है रिजल्ट ये आएगा कि चीज़ें अपना आकार नहीं खोती हैं। तो यहाँ पर आपको जो परावर्तन नज़र आ रहा है वो एक नियमित परावर्तन है और इसलिए आपको वो image साफ सुथरे ढंग से नज़र आ रही है। अब अनियमित परावर्तन क्या होता है भैया? नियमित के बारे में हम लोगों ने जान लिया। अनियमित परावर्तन क्या होता है? जब समांतर आपतित किरणें, आपतित किरणें का मतलब क्या होता है? जो प्रकाश आ रहा है अभी चीजों से टकराया नहीं है, उसे हम आपतित किरणें कहेंगे। और जो समांतर आपतित किरणें यदि परावर्तन के पश्चात अलग-अलग दिशा में चली जाएं या एक दूसरे के समांतर ना निकलें, तो उस परावर्तन को हम क्या कहेंगे? उस परावर्तन को हम अनियमित परावर्तन कहेंगे। जिस प्रकार से यहाँ पर परावर्तन तो हो रहा है, लेकिन आप साफ सुथरे तरीके से पानी के किनारे में जो हरी घास है वो नहीं देख पा रहे हैं। यहाँ पर ये तस्वीर धुंधली हो गई है। अब आप सोचिए कि जब आपने आप भाई आपके चेहरे से प्रकाश की किरण टकराई और वो किरण जो है जब दर्पण से टकराई तो आपको अपना चेहरा साफ सुथरा दिखा, क्योंकि वो नियमित परावर्तन था। लेकिन इस कपड़े से भी जो है आपके चेहरे से टकराने वाली किरणें वापस टकरा के इसी माध्यम में लौट रही हैं, लेकिन इस बार इसका जो परा, परावर्तित किरणें हैं वो एक दूसरे के समांतर नहीं हैं। आप निश्चित आकृति इमेजिन नहीं कर पा रहे हैं और इसी को हम अनियमित परावर्तन कहेंगे। अगर आपको और अच्छे से समझना है तो आप समझिए कि आपने अपनी गाड़ी में पहले उसको धोया, शैम्पू किया और अब जो है आप देख रहे हैं कि आपकी गाड़ी चमकीली नहीं लग रही है, तो आप क्या करेंगे? एक वैक्स आता है और वो वैक्स, वो क्रीम जो है आप अपनी गाड़ी में छींटते हैं, थोड़ी देर उसको धूप में या गर्म स्थान में रखते हैं और फिर कपड़े से रगड़ रगड़ के पोंछते हैं। वही काम आप अपने जूतों के साथ भी करते हैं। और अगर आपने अपने घर में पत्थर लगवाए हुए हैं, मार्बल लगवाया हुआ है, तो मार्बल को भी आप पॉलिश करते हैं। उस पॉलिश का नतीजा क्या निकलता है? उस पॉलिश का नतीजा निकलता है कि ये जो अनियमित सतह है जिस पर आपतित प्रकाश की समांतर किरणें परावर्तन के पश्चात अलग-अलग दिशा में जो है लौटने लगती हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, इस अनियमित सतह को आप चिकना बनाते हैं और जितना ज़्यादा चिकनी सतह मिलती है प्रकाश का उतना ही नियमित परावर्तन होता है। आप अपने मार्बल में अपना चेहरा देख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको क्या चीज़ की ज़रूरत है, उसके पॉलिश होने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ें हम लोगों ने समझ ली। आगे बढ़ते हैं कि भाई परावर्तन के कुछ नियम भी हैं क्या? बिल्कुल हैं। और ये क्या कहते हैं, देखिए जिधर से light आ रही है इसको हम आपतित किरण कहेंगे। जिधर से light आ रही है उसे हम क्या कहेंगे, आपतित किरण कहेंगे। फिर परावर्तन के पश्चात light जिधर जा रही है उसे हम परावर्तित किरण कहेंगे, ठीक है। और इन दोनों के कैलकुलेशन के लिए हम लोगों ने एक सतह के लंबवत एक रेखा खींची, इसे हम लंबवत कहेंगे, अभिलंब कहेंगे। इसके बाद में हमारे पास में जो है परावर्तन का पहला नियम कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण, जिस बिंदु पर परावर्तन हो रहा है वो बिंदु और उस बिंदु पर जो लंबवत है, किसके ऊपर लंबवत है, सतह के ऊपर लंबवत है वो, ये सारी की सारी चीजें आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तथा परावर्तन बिंदु सभी कहाँ हैं, एक ही समतल में होते हैं। अब आपको ये समतल समझ में ना आए तो आप ये ध्यान रखिए कि जिस तरीके से अगर मैं स्पिन बॉलिंग करूं तो गेंद ऐसे सीधे आने के बाद में इधर या इधर स्पिन हो सकती है, वैसा light के साथ में संभव नहीं है। इसका मतलब प्रकाश एक सीधी रेखा में आएगा और उसके बाद में परावर्तन के पश्चात लौट जाएगा, लेकिन जिस प्लेन में वो रहेगा वो प्लेन बदल नहीं सकता। प्रकाश ऐसे आके ऐसे नहीं जा सकता, प्रकाश ऐसे आके ऐसे नहीं जा सकता। तो ये पहला नियम है। दूसरा नियम क्या है, आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। यहाँ ये आपतन कोण आई है और ये आपतन परावर्तन कोण आर है, और हमेशा आई बराबर आर, ये सदैव सत्य होता है। और तीसरी बात जो कि नियम नहीं है लेकिन आपकी सुविधा के लिए मैंने नियम के तौर पर यहाँ पर लिख दिया है, वो है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण को सदैव कहाँ से नापेंगे, अभिलंब से। आप इस तरीके से ना करें कि यहाँ आपतन कोण आई निकालें और उसके बाद में जब आपको आर निकालना है तो आप फिर से यहीं से निकालेंगे, तो ये कभी बराबर नहीं मिलेगा आपको, तो ये गलत है। सही क्या है, आप हमेशा कोण कहाँ से नापेंगे, आई भी यहाँ से नापेंगे, आर भी आप यहाँ से नापेंगे। आपतन कोण और परावर्तन कोण हमेशा कहाँ से नापा जाता है, अभिलंब से। ये तीन नियम हो गए। अब इसके बाद में हम आपको एक और चीज़ बता देते हैं भैया कि जब मैं अपने चेहरे की बात कर रहा हूँ तो मेरा चेहरा तो ऐसे रफ सरफेस है। अब इस रफ सरफेस में यदि मुझे परावर्तन के कोण मतलब नियम को की पुष्टि करना है तो क्या ऐसे अनियमित परावर्तन में परावर्तन के नियम की पुष्टि होती है? भाई यहाँ पर जो है ये अलग-अलग कोण में जा रहे हैं, तो क्या परावर्तन के नियमों की पुष्टि हुई? मेरा कहना है हुई। अब कैसे हुई, चलिए आइए देखते हैं। हम यहाँ पर एक अनियमित सतह लेते हैं और इस अनियमित सतह पर एक light को इंसिडेंट करा लेते हैं। भाई ये आपतित किरण हमको यहाँ नजर आ गई। अब यहाँ पर अगर हम परावर्तन के नियम की पुष्टि करना चाहें तो हम पहले इसको क्या करेंगे, इसको जूम करेंगे। उसके बाद में जिस बिंदु पर जो है, जिस बिंदु पर परावर्तन हो रहा है उस बिंदु पर हम क्या करेंगे, सतह के साथ में एक स्पर्श रेखा बनाएंगे और एक स्पर्श रेखा बनाने के बाद में उसे ही हम अपना दर्पण मान लेंगे। अब इसके लंबवत हमको जो है कुछ बनाना पड़ेगा और तब हम जो है परावर्तित किरण के बारे में सही ढंग से जो है अंदाजा लगा पाएंगे और हमको पता चलेगा कि आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के बराबर होता है। हर एक बिंदु पर स्पर्श रेखा का मान अलग-अलग आएगा, हर बिंदु पर अलग-अलग ढंग से हमें स्पर्श रेखा मिलेगी और इसीलिए यहाँ पर परावर्तन अनियमित हो रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि परावर्तन के नियमों का पालन नहीं हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। ज़्यादा डिटेल से हम समझ पाएंगे जब हम परावर्तन को और मतलब चित्र बनाकर अच्छे से ray-diagram बनाकर स्टडी करेंगे। मिलेंगे हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।